दोस्तों, गदर टू के बाद सनी देओल एक और देशभक्ति से लवरेज फिल्म लेकर आने वाले हैं, जिसे देखकर फैंस एक बार फिर देशभक्ति के जोश से भर उठेंगे। साल 2019 में जब सनी देओल राजनीति में ज्यादा सक्रिय हो गए थे तो सबको यही लगा था कि अब एक्शन स्टार सनी देओल अब बस एक अच्छा नेता बनकर रह जाएंगे। उनके फैंस ने तो उन्हें फिर से बड़े पर्दे पर देखने की उम्मीद ही छोड़ दी थी, लेकिन सनी देओल अपने फैंस का खास ख्याल रखते हैं। उन्होंने इन सारी अफवाहों को झुटला दिया और बड़े पर्दे पर धमाकेदार कमबैक किया। सनी पाजी का यह कमबैक इंडस्ट्री में उनके डेब्यू से ज्यादा स्ट्रॉन्ग साबित होने वाला है, जिसकी वजह है सनी देओल की एक के बाद एक ब्लॉकबस्टर और हिट फिल्में। सनी देओल की फिल्म चुप ने बॉक्स ऑफिस पर ताबड़तोड़ कमाई की और उनकी मच अवेटेड फिल्म गदर 2 का फैंस बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। खबर है कि सनी देओल अपने फैंस के लिए एक और देशभक्ति से लवरेज फिल्म लेकर आने वाले हैं। ये फिल्म होगी Border 2। साल उन्नीस सौ सत्तानवे में आई फिल्म बॉर्डर ने भी बॉक्स ऑफिस पर खूब कमाई की थी। इस फिल्म को देखने के बाद सिनेमाघरों में हिंदुस्तान जिंदाबाद और पाकिस्तान मुर्दाबाद के नारे गूंज पड़े थे। border film की कहानी 1971 में हुई हिंदुस्तान पाकिस्तान के बीच हुई लड़ाई पर फिल्माई गई थी। Border 2 को लेकर काफी समय से खबरें आ रही थी कि ये फिल्म नहीं बनने वाली, क्योंकि फिल्म की शूटिंग शुरू करने में काफी दिक्कतें आ रही हैं, लेकिन अब ये दिक्कतें खत्म हो चुकी हैं। border film को बड़ी खूबसूरती से बड़े पर्दे पर उतारने का काम किया था जेपी दत्ता ने और फिल्म के प्रोड्यूसर थे भरत शाह। जेपी दत्ता के पास Border 2 की कहानी आ चुकी है और वो Border 2 के लिए कमर भी कस चुके हैं, लेकिन Border 2 के प्रोड्यूसर भरत शाह की वजह से ये शूटिंग शुरू नहीं हो पा रही थी, क्योंकि डायरेक्टर जेपी दत्ता और प्रोड्यूसर भरत शाह के बीच कुछ अनबन चल रही थी। लेकिन अब दोनों के बीच का ये मनमुटाव धीरे धीरे खत्म होता नजर आ रहा है। ऐसे में खबर है कि जल्द ही Border 2 की अनाउंसमेंट हो सकती है, क्योंकि फिल्म के पार्ट 2 की कहानी बिल्कुल रेडी है। दोस्तों, आपके हिसाब से Border 2 बननी चाहिए या नहीं, और आप Border 2 के लिए कितने ज्यादा एक्साइटेड हैं, हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं, जिससे हमारी सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे।